ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको मासिक शिवरात्रि का महा उपाय बताने जा रहा हूँ। मासिक शिवरात्रि 29 अप्रैल की है। इस दिन बहुत बड़ा योग है। इस दिन शिवलिंग पर कुछ चीजें आपको चढ़ानी है और साथ ही नौ राशियां बहुत ही भाग्यशाली हैं। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मासिक शिवरात्रि का उतना ही महत्व होता है जितना शिवरात्रि का होता है। इस दिन भगवान शिव की पूजा की जाती है। आपके मन में कोई इच्छा है, कोई भी मनोकामना है तो आप भगवान शिव के सामने जरूर बोलें। इस दिन गाय के दूध से भगवान शिव जी का अभिषेक करना चाहिए। गाय के दूध में केसर डाल करके ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए शिवलिंग का अभिषेक करें। उसके बाद में आप शिवलिंग पर गंगा जल अर्पण करें। उसके बाद आपको भस्मी अर्पण करनी है। जिस प्रकार आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, तीन लाइनें बनी हुई है, ये त्रिपुंड बोलते हैं। ये भगवान शिव जी का स्वरूप होता है। आपको भस्मी से ये बनाना है अपनी इच्छा बोल करके, मनोकामना बोलते हुए। और उसके बाद में बेलपत्र भगवान शिव जी को अर्पण कर देने हैं। जिस कामना से आप ये उपाय करेंगे, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। शाम के समय खीर का प्रसाद भगवान को अर्पण करें। खीर का प्रसाद बना करके भगवान को जरूर अर्पण करना चाहिए। इस दिन नौ राशियां बहुत ही भाग्यशाली हैं, इनका योग बहुत ही अच्छा है। साथ ही दूसरे दिन 30 तारीख को बहुत बड़ा ग्रहण लगने को जा रहा है। तो इस दिन जो व्यक्ति अपनी पुत्र की इच्छा बोल करके थोड़े से गेहूं शिवलिंग पर चढ़ा देते हैं, बेलपत्र चढ़ा देते हैं, अभिषेक करते हैं, उनकी पुत्र की मनोकामना, धन की मनोकामना, प्रमोशन की मनोकामना पूरी हो जाती है। साथ ही इस दिन गाय का जो घी होता है उसमें शक्कर मिला करके शिवलिंग पर अर्पण करनी चाहिए, प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि और मीन राशि, ये राशियां इस दिन बहुत ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। बाकी बारह राशि वाले ये उपाय करें, जो आपके मन में कामना है, जो इच्छा है, भोलेनाथ भगवान की कृपा से आपकी वह मनोकामना जरूर पूरी होगी। तो इस दिन त्रयोदशी चतुर्दशी है, भगवान शिव की कृपा से आपकी मनोकामना पूरी होगी। और अपनी मुट्ठी में थोड़े से चावल लेकर के इच्छा बोलते हुए शिवलिंग पर चावल चढ़ा दें। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।